हेलो दोस्तों, आपका फिर स्वागत है मेरे चैनल Unlocking Gyan में। जैसा कि सर्दियों के दिन चल रहे हैं और नहाने के लिए जो है गर्म पानी चाहिए होता है, तो आजकल पानी वैसे भी काफ़ी ठंडा होता है और अगर आप भी मेरी तरह इमर्शन रॉड से पानी गर्म करते हैं तो आपने देखा होगा पानी गर्म होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। तो पानी गर्म करने का जो सही तरीका है वो मैं आपको आज इस वीडियो में बताऊंगा। मैंने काफ़ी सारे यूट्यूब के वीडियो देखे जिसमें जो है पानी गर्म करने के लिए जो क्या करते हैं, पानी की जो रॉड होती है उसको साइड से लगाते हैं प्लास्टिक या फिर लोहे की बाल्टी में, और उसमें काफ़ी टाइम लगता है। मैं आपको पानी गर्म करने का सही तरीका बताऊंगा, जिस तरीके से मैं कई सालों से पानी गर्म कर रहा हूँ। अगर आप मेरे तरीके से करेंगे पानी को गर्म तो फिर आपका जो है पाँच से दस परसेंट पानी जल्दी गर्म होगा, जिसका मतलब है आपकी बिजली की भी बचत होगी। तो टाइम वेस्ट किए बगैर जल्दी से स्टार्ट करते हैं वीडियो को। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो पानी गर्म करने के लिए जिस मैं रॉड का यूज़ करता हूँ ये बजाज कंपनी की है। मैं लास्ट ईयर इसका ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसमें आप इसकी डिटेल्स को देख सकते हैं। आज का विषय ये नहीं है, आज का विषय है पानी जल्दी कैसे गर्म करें। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने ज़्यादातर वीडियोस में कैसे देख रखा है लोगों को पानी गर्म करते हुए, और ज़्यादातर आपने अपने घर में भी नोटिस किया होगा जो बड़े लोग होते हैं उनको पता नहीं है इसका, तो वो क्या करते हैं, पानी की जो रॉड है उसको या तो ऐसे करके फंसा के रखते हैं साइड में, तो आप देख सकते हैं ऐसे गिरने का, स्लिप होने का जो है वो खतरा रहता है, क्योंकि ऐसे करके डिसबैलेंस हो सकता है। और कई लोग क्या करते हैं, इसकी इस क्लिप को सोचते हैं कि यहाँ पे साइड पे लगा के ऐसे लगाना चाहिए यहाँ पे, तो दोनों ही तरीके में खतरा है। अगर आप ऐसे भी लगाएंगे तो हो सकता है यहाँ से प्लास्टिक गर्म होके जो है ज़्यादा पानी कम हो तो यहाँ पे जो है रॉड ज़्यादा गर्म हो जाती है, जिसकी वजह से प्लास्टिक कई बार आपने देखा होगा या आपके साथ हुआ भी हो, यहाँ से पिघल सी जाती है। और दूसरा केस जो मैंने आपको पहले बताया कि अगर आप ऐसे रखें तो स्लिप होके गिरने का चांस रहता है, बहुत खतरा है, क्योंकि अंदर जो है अंदर बिजली की वायरिंग जा रही है, तो आप देख सकते हैं ऐसे स्लिप होके जो है डिसबैलेंस होती रहती है। तो इसका जो मैं आपको करेक्ट सोल्यूशन आप बताऊंगा वो असल में आपको करना ऐसा चाहिए कि पानी की जो रॉड है वो हमेशा सेंटर पे होनी चाहिए। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप कोई भी एक लकड़ी की ऐसे स्टिक ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे बांस की जो है, बैम्बू की जो है वो स्टिक ली है। आप कोई भी लकड़ी ले लें, मगर ऐसा ना करें कि आप कोई मेटल की रॉड ले लें या फिर कोई प्लास्टिक की स्टिक वगैरह ले लें, ऐसा ना करें, अगेन उससे इक्वल खतरा होगा। और आप क्या करें, ये जो हैंगर वाला इसमें जो दिया होता है उसके सेंटर से ऐसे करके पास करके इस पर खड़ा कर दें, बिल्कुल सेंटर पर। तो पानी को गर्म करने का जो होता है ये थोड़ा सही तरीका होता है। इस ये इफेक्टिव ज़्यादा इसलिए है क्योंकि आप खुद ही लॉजिकली सोच सकते हैं, अगर मेरी जो पानी की रॉड है वो अगर उस यूटेंसिल के जिस बर्तन में आप इसे गर्म कर रहे हैं उसके सेंटर पे है, तो पानी का जो हीट का जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो चारों तरफ से बराबर होगा। जबकि आप खुद ही सोचें कि अगर मैं इसे वापस जो है साइड में लगाऊं तो आप सोच सकते हैं हमेशा जो पानी गर्म होगा वो इस तरफ वाला जो है नीचे वाला हिस्सा ज़्यादा गर्म होगा उसके कंपैरिजन में दूसरी साइड वाला। तो इसीलिए वो वाला तरीका जो है ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है, उसमें रिस्क ज़्यादा भी है, खतरा ज़्यादा भी है। इसीलिए आप हमेशा जब भी पानी को गर्म करें आप हमेशा एक लकड़ी की कुछ ऐसे स्टिक ले लें और उस पर सेंटर पे करें, और ये भी मेक श्योर कर लें जो लकड़ी की जो स्टिक हो वो लेंथ में ज़्यादा हो। ऐसा ना हो कि आप बिल्कुल छोटी सी लें और उसकी वजह से क्या हो कि ऐसे ऐसे मान लीजिए अगर छोटी हो तो इसी में गिर के लकड़ी भी गिर जाए। तो इतनी लंबी स्टिक लें जिससे ये पूरा का पूरा जो है रिस्क पूरी तरह ख़त्म हो जाए और बिल्कुल सेंटर पे खड़ा करके रखें। ऐसा करने का और भी एक फ़ायदा रहता है, अगर आप सामने से देखें इसे तो जो इसका मैक्सिमम पानी का जो लेवल होता है वो आप देख सकते हैं और ज़्यादा बढ़ गया। मतलब इसमें मैं लगभग जो है एक जग पानी और अभी डाल सकता हूँ।
अगर इसके कंपैरिजन में अगर आप पहले जैसे मैं आपको दिखाऊं, पहले जैसे था तो वो नीचे मैक्सिमम से देखिए पहले ही ख़त्म हो जाता है, तो वो गिरने का भी चांस है और वो डूब जाता है। मगर ये वाला तरीका जो है सबसे करेक्ट रहता है। वो दोनों तरीक़ों से सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ज़्यादा पानी जो है आप जल्दी गर्म करने के लिए करें तो ऐसे ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा। और दूसरी बात जो आपको ध्यान देनी चाहिए, आप जिस भी बर्तन में पानी गर्म करें उसका जो यूटेंसिल का जो बर्तन का साइज़ है वो हमेशा करेक्ट हो। मैंने बहुत लोगों को देखा है बहुत बड़े साइज़ की बाल्टी लेंगे मगर उसमें पानी बहुत कम डालेंगे। तो अगर आपको पता है आप डेली नहाते हैं, आपको पता है कि आपको कितना पानी लगभग नहाने के लिए डेली लगता है, तो आप उसके साइज़ का करेक्ट यूटेंसिल ले लें। जैसे मेरे मेरे केस में आप देख सकते हैं मेरे को लगभग इतना ही छोटी वाली टब की ये बाल्टी है, लगभग दस लीटर का पानी है, तो मेरे को पता है मेरे को दस लीटर चाहिए, उसके हिसाब से जो है मैंने करेक्ट यूटेंसिल का साइज़ ले रखा है। अगर आप बहुत बड़ी बाल्टी का साइज़ लेंगे और उसमें ये एक्सपेरिमेंट करके सोचेंगे कि अगर मान लीजिए मैं आपको करके दिखाता हूँ, अगर मान लीजिए ये मैंने एक बड़ी बाल्टी ले ली और उसमें अगर इस रॉड को ऐसे करके लगा के मैं टेस्ट करूं तो आप देख सकते हैं कि कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि अगर आप पानी देखेंगे इसके कंपैरिजन में, पानी मैं भरूंगा यहाँ तक, रॉड आएगी सेंटर तक, तो उसका जो है कोई भी फ़ायदा होने वाला नहीं है। इसीलिए बर्तन का साइज़ भी बहुत मैटर करता है कि आप कितने करेक्ट साइज़ के बर्तन में उस पानी को गर्म कर रहे हैं। इसलिए ध्यान रखें इन दो चीज़ों का, करेक्ट बर्तन का साइज़ लें और उसमें लकड़ी के तरीके से, जैसे मैंने आपको पता है सेंटर पे बिल्कुल ऐसे अलाइन करके लगाने वाला, इस तरीके से लगाएं तो आपका पानी जो है हमेशा जल्दी गर्म होगा। होप आपको ये वीडियो फ़ायदेमंद लगा होगा। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।